नमस्कार बहुत स्वागत आप सभी का नवभरत टाइम्स पर आपके साथ मैं हूँ संदीब दोस्तों दिल्ली का राम मनोहर लोहिया अस्पताल मंगलवार को यहां के रेस्पिरेटरी डिपार्टमेंट में दो मरीज पहुंचे उन्होंने डॉक्टर को अपनी एक मेडिकल र पर रिशान थे लेकिन फिर अस्पताल के डॉक्टर देश दीपक ने उन्हें जो बताया उसे जानने के बाद उनकी जान में जाना आई डॉक्टर ने इन मरीजों को जो बताया वो हम आपको बता रहे हैं ताकि आपको भी करोना वाइरस को लेकर कभी कोई कन्फूजन ना हो तो बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा सुनिएगा अगर आप आज बिना किसी डॉक्टर इसलाह के अपने मन से यूँ ही कोरोना वाइरस की जान्च कराते हैं और रिपोर्ट अगर पॉजिटिव आती है तो क्या आपको डरना चाहिए जी नहीं बिल्कुल नहीं इसलिए नहीं क्योंकि जिस कोरोना वाइरस की जाँच आपने कराई है वो एक आम वाइरस है उससे डरने की कोई वज़ा नहीं है दरसली सारा कंफूजन नाम को लेकर हो रहा है ये वो वाइरस नहीं है जो इस वक्त चीन में कहर बरपा रहा है चीन में जो वाइरस फ्हला हुआ है वो नया वाइरस है उसका नाम है 2019 Novel Corona Virus जिसे COVID-19 के नाम से भी जाना जाता है डॉक्टर देश दीपक ने बताया कि कोरोना कोई नया वाइरस नहीं है इसे ऐसे समझे कि ये एक परिवार है जिसके कई प्रकार के वाइरस हैं जो पूरी दुनिया में अक्टिव है चीन वाले कोरोना वाइरस यानी COVID-19 के सामने आने से पहले ही कोरोना के चार वाइरस पहले से एक्टिव हैं लिकिन ये साधारन वाइरस की तरह होते हैं इनसे आम तोर पर कोई नुकसान नहीं होता यहां तक की संक्रमित इंसान को भी पता नहीं चलता कि उसके शरीर में ये वाइरस मौजूद है क्योंकि इनसे निपटने में हमारा शरीर अपने आप में सक्षम होता है ये भी जान लीजिए कि ये चार कोरोना वाइरस कौन-कौन से हैं तो अगर किसी मेडिकल रिपोर्ट में इन में से किसी एक वाइरस का जिक्र हो तो घबराने की कोई बात नहीं है वैसे आपको बता दें कि आजकल दिल्ली में ऐसे कई मामले देखे जा रहे हैं जब लोग अपने मन से किसी प्राइवेट लैब में जाके जाच कराते हैं उनमें कोरोना पॉजिटिव आता है तो फिर वो परिशान हो जाते हैं यहाँ पर आपको हम ये भी बता दें कि केरल में जो तीन मरीज जो चीन के बुहान से यहाँ पर आए थे उनको अगर छोड़ दिया जाए तो अभी तक देश के किसी भी हिस्से में कोई केस सामने नहीं आया है दिल्ली एंसियार में भी नहीं और जहां तक मेडिकल जाँच की बात है तो आप ये जान लें कि चीन वाले कोरोना वारेस यानि कोविड-19 की पहचान दिल्ली में सिर्फ दो जगों पर हो सकती है पहला एम्स में और दूसरा NCDC की लैब में ऐसे में बिना वजह ना तो अपनी आप जाँच करवाईए और अगर जाँच में पॉजिटिव आभी जाए तो बिल्कुल ना डरें परिशान बिल्कुल ना हो पर हाँ उन लोगों को जरूर अलर्ट रहने की जरूरत है जो हाल ही में चीन या किसी अनिदेश की आत्रा पर गए हो वहां से लोटे हो अगर आप ऐसे किसी संक्रमित इंसान से मिले हो या उस इलाके में गए हो तो अलर्ट रहने की जरूरत है ऐसे लोगों को अपने लक्षनों पर गौर करना चाहिए सरदी खासी या जुखाम होने पर डॉक्टर के पास जाना चाहिए और जो लोग किसी एक्टिविटी में ना रहे हो उन्हें जाच की कोई ज़रूरत नहीं है दिल्ली में अब तब करोना वाइरस के शक में कुल 42 संदिक्द मरीजों को आरेमेल अस्पताल में भरती किया जा चुका है सभी की रिपोर्ट नेगेटिव आई है उन्हें अस्पताल से चुटी भी मिल गई है तो नाम को लेकर बिल्कुल कंफ्यूज ना हो इस वीडियो को अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें खुद भी जागरू करें और दूसरों को भी जागरू करें यह वीडियो अगर आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लें फॉलो कर लें और अगर आप यूट्यूब पर यह वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा नमस्कार